चाय पर चर्चा करते हुए देखा था, तो जो चाय बेचवे की बात करते थे, हमने उनको देश बेचते हुए रंगे हाथ, आज आप कॉंग्रेस के नेताओं के घर पे एडी भेजते हैं, और सो जिया सहा के पिता जी से, वही कॉंग्रेस का नेता अगर फॉन पे सेटिंग क को टॉक्टर बाबा साहब भीमरा अम्बेदकर छत्रपती सिवाजी महराज साहोजी महराज अन्ना भाव साथे गाडगे महराज संतुका राम आंदोलनों और क्रांतियों की भूमी साबित्री वाई फूले की इस भूमी को नमन करता हूँ आपको प्रणाम करता हूँ राथियों बिना किसी आपचारिक्ता के मैं सम्मानित मंच का अभिनंदन करते हुए आप तमाम भारतिया राष्टिय कॉंग्रेस के एक-एक कारिकरताओं का समर्थकों का मतदाताओं का देश के कोने-कोने में किसी भी माध्यम से इस कारिकरम से जुड़े हुए कॉंग्रेस पडिवार के एक-एक सदस्य को पार्टी की अस्थापना दिवस के मौके पर हार्दिक बधाई देता हूँ आपका हार्दिक अभिनंदन करता हूँ दोस्तों यह हम सब के लिए बरे गर्व की बात है कि देश की सबसे पहली और सबसे पुरानी राजनितिक दल जो एक राजनितिक दल नहीं है जिसने आज के भारत का न्यू रखा है उस-पार्टी का हम अस्थापना दिवस मना रहे हैं यह हमारे लिए गर्व की बात है जब हम अपने पार्टी की अस्थापना दिवस मना रहे हैं तो हमको कुछ बात अपने दिमाद में अपने जहन में उतारने की जरूरत है सबसे पहली बात ये है कि जब हम नागपूर में यहां मना रहे हैं तो जो लोग नागपूर को संग भूमी बनाना चाहते हैं उनको हम चुनाउती देना चाहते हैं जब तक कॉंग्रेस पार्टी जिंदा रहेगी जब तक इस देश में एक भी कॉंग्रेसी कारिकरता जिंदा रहेगा अपने रक्त के आखरी कत्रे तक नागपूर को संग भूमी नहीं दिख्षा भूमी बना करके रखेगा इस बात को य हुए हैं और महात्मा गार्धी ने जिस पार्टी को बनाया है जब तक वो पार्टी जिंदा रहेगी तब तक आप इंसान को इंसान से नहीं लड़ा सकते हैं हम बोलते रहेंगे रगुपति रागव राजा राम पतीत पावन सीता राम ईश्वर अल्ला तेरो नाम सब को सन मति दे भगवान हम यह तराना गाता रहेंगे इस बात को याद रखिएगा और जब आज हम पूरे देश को यह संदेश देना चाहते हैं भारतिया राष्टिये कॉंग्रेस की तरफ से कि हैं तयार हम तो किस बात के लिए तयार हैं हम हम तयार हैं इस देश के संभिधान की रख्षा करने के लिए आप तयार हैं कि नहीं हैं इतनी जोर से आवाज लगाईए कि यह आवाज नागपुर से दिल्ली तक पहुचनी चाहिए आप तयार हैं कि नहीं हम तयार हैं इस देश की जम्हूरियत को बचाय रखने के लिए हम तयार हैं इस देश में कमरतोर महंग पुरने वाले अत्याचार को समाप्त करने के लिए हम तयार हैं आजाद देश में आजावी की रख्षा के लिए हम तयार हैं यह हमारा संकल्प है और जब हम इस संकल्प को दुहरा रहे हैं तो एक चुनावती भी हम लोगों को समझना परेगा भाईयों चुनावती यह है कि आप मेंसे बहुत सारे लोगों को एक अनभव हुआ होगा कि जब आप किसी पुकेटमार को ट्रेन में पुकेटमारी करते हुए पकर लेंगे तो पुकेटमार इतना चालाख होता है कि वहीं जोर से चोर-चोर चिलाना शुरू कर देता है बोलियो होता है और नहीं होता है पॉलाना अबुलकलाम आजाद, सर्दार बल्लब भाई पटेल, एनी बेसेंट, सरोजनी नाइडू की पार्टी के साथ भी यही हो रहा है, कि हमने चोड को चोडी करते हुए फिर से पकर लिया है, हमने इनको चंग्रेजों के साथ चाय पर चर्चा करते हुए देखा था, तो पोकेट मार को जो पकर लिजेगा, तो वो चोड़ चोड़ चिलनाने लगेगा, वो कहते हैं कि कॉंग्रेस इस देश में भरस्का चार ले करके आई, एक सवाल हम पूछना चाहते हैं, आज आप कॉंग्रेस के नेताओं के घर पे एडी भेजते हैं, पर सो जयासा के पि है कि जो पार्टी देश की पार्टी है, उस पार्टी को देश के आम लोगों के नजर में बदनाम किया गया है, और देश के आम लोगों के नजर में इसलिए बदनाम किया गया है, कि अगर आप कॉंग्रेस के परती अपनी भावना छोड़ देंगे, तो देश में कोई आप की बात करने वाला नहीं रहेगा इस बात को याद रखिएगा इसलिए इस मंच से मैं आप तमाम लोगों से एक बात की अपील करना चाहता हूँ कि हे Congress के कार करता हूँ, जब आप चाय की दुकान पर बैचते हैं, जब आप ट्रेन से यातरा करते हैं, जब आप बसों में चलते हैं, जब आप खेतों में चर्चा करते हैं, दफ्तरों में चर्चा करते हैं, तो एक बात को याद रखिएगा, एक बात को याद रखिएगा कि सामने वाला दिव आपको जलील करता है ना तो वो आपको जलील करने से पहले अपने मावाब को जलील कर रहा होता है अपने पूरवजों को जलील कर रहा होता है क्योंकि कॉंग्रेस पार्टी इस देश का इतिहास है बरतमान है और इस देश की आम आवाम का भविस्त है यह बात हमको समझना परेगा हमको समझना परेगा कि कॉंग्रेस पार्टी अंग्रेजों से लड़कर के इस देश को आजादी दिलाई आजाद भारत में पहली वार ऐसा हुआ कि दलीतों को और ब्राह्मनों को बराबरी का वोट का अधिकार मिला आजाद भारत में पहली वार ऐसा हुआ कि महिलाओं और पुर्षों को बरावरी का वोट का अधिकार मिला आजाद भारत में पहली वार ऐसा हुआ कि राजे राजवारा का वोट भी एक और नाली में उतर करके गटर साफ करने वाले का भी वोट एक ऐसा भारतिय राष्ट ये कॉंग्रेस अस्थापित करके आई मैं कहता हूँ कि जिस पंडी जोहला नहरू को लोग आज संसद में खड़ा हो करके गालियां देते हैं याद रखना मेरे दोस्त अगर पंडी जोहला नहरू नहीं होते तो जूट ही सही तुम ये बात आज बोल नहीं पाते कि एक चाय बेचने वाला भी देश का पढ़ान मंतरी बन सकता है कॉंग्रेस का इतिहास ये है कि हम इस देश की आम आवाम के लिए लरे थे लरे हैं और लरेंगे इसलिए मानलिया मलिकार जुन खारगे साहब अपने पचास साल के राजनितिक इतिहास में एक कॉंग्रेस के आम कारिकरता से भारतिये राष्टिये कॉंग्रेस के राष्टिया अध्यक्ष बने हैं यह है कॉंग्रेस पार्टी का लोक्तांत्रिक इतिहास यह है इस देश का इतिहास इसलिए आप तमाम कार्करताओं से मैं अपील करना चाहता हूँ कि आज जो देश की हालत है जिस तरीके से किसान आत्म हत्या कर रहे हैं जिस तरीके से हर घंटे नौजवान आत्म हत्या कर रहा है इसलिए हम कोई संकल्प के साथ चलना परेगा कि यह हमारी कॉंग्रेस है हम सब की कॉंग्रेस है यह हमारा देश है हम सब का देश है और इसको बचाने के लिए अपने सरीर के आखरे खून के बून तक हमको संगर्स करना परेगा तो आप बताइए चुनावी हार जीत अपनी जगह पे है देश बचाने के लिए संबिधान बचाने के लिए सब को सिख्षा के लिए सब को काम के लिए आप तयार है कि नहीं है अगर आप तयार हैं तो आखरी बात बोल करके मैं अपनी बात को खत्म करूंगा हमारी रगों में उन पूरवजों का खून बहता है जिन्होंने इस देश को अंग्रेजों की 200 साल की गुलामी से आजादी दिलाई थी जब हमारे पुडखे अंग्रेजों की टेंक से नहीं डड़े जब हमारे पुडखे बलिदानियों का इतिहास बनाया जब हमारे पुडखे फांसी के फंदे को हस्ते हस्ते चूम लिया तो तुम एक बात जान लो भाई तुम्हारा जो frontal organization है न, ED और CBI, उससे हम घड़िघंट नहीं डरने वाले हैं, आप लोग डरने वाले हैं क्या, तो इस देश की बचाने की लराई में, सब को सिख्छा के लिए, सब को काम के लिए, और इस देश के हर आवाम को बरावर के आत्म सम्मान के लिए, आप संघर्स करेंगे एक नहीं करेंगे, अगर हम पूरी तरह से संघर्स करेंगे, तो आखरी अपील के साथ, आखरी बात के साथ अपनी बात खट्म करता हूँ, कि कहते हैं कि कैसे आकास में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबिए से उच्छा लो यारो, अगर कॉंग्रेस का ए इसके सपने का निर्मान करेंगे, इनहीं सब्दों के साथ एक बार पुना, अपने पूरे नत्रित को धन्यवाद अदा करते हुए, और हमारे नेतामुकल जी को धन्यवाद अदा करते हुए, आप सब का धन्यवाद अदा करते हुए, अपनी बात को खत्म करूंगा, शुक झाल झाल